Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं जेपीएससी में history. ये history का आपका नेक्स्ट पार्ट है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे indus valley civilization यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। इसमें हम लोग बेसिकली कॉन्सेप्ट प्लस एमसीक्यू सारे क्वेश्चन को अच्छे से स्टडी करने वाले हैं। जितने भी indus valley civilization से आपके जेपीएससी में क्वेश्चन आएंगे वो सारा क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व कराया जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। पहला क्वेश्चन है आपके पास कि सिंधु घाटी सभ्यता किससे संबंधित है। आपको बताना है कि ये सभ्यता जो है वो किस चीज से संबंधित है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है प्रागैतिहासिक काल से संबंधित है, आध ऐतिहासिक युग से संबंधित है, उत्तर ऐतिहासिक युग से संबंधित है या फिर ऐतिहासिक युग से संबंधित है। तो चलिए इसे समझने से पहले हम लोग कुछ इसके बारे में बेसिकली टिप्स समझते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं प्रागैतिहासिक युग की, तो प्रागैतिहासिक युग में आपका पाषाण युग था जिसे हम लोग स्टोन एज बोलते हैं। पूरा पाषाण युग था, मध्य पाषाण काल था, नौ पाषाण काल था, ताम्र पाषाण काल, ये सारे युग जो थे आपके प्रागैतिहासिक युग के समय में स्टार्ट हो चुके थे। अब बात करते हैं हम लोग अगर आध ऐतिहासिक की, तो आध ऐतिहासिक युग में आता है indus valley civilization और इस समय ब्रोंज यानी कांसे की खोज हो चुकी थी, इसीलिए इस युग को हम लोग कांस्य युग भी कहते हैं और इसे हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो किससे संबंधित है, तो बेसिकली सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो आपका संबंधित है आध ऐतिहासिक युग से। आपको याद रखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता किससे संबंधित है, तो वो है आपका आध ऐतिहासिक युग से संबंधित है, जिसे आपका indus valley civilization भी कहा जाता है और हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित होता है। बताइए मनुष्य जो है वो किस चीज पे बेसिकली आश्रित होता है। अभी के समय की बात छोड़ दीजिए, अगर पुराने समय में देखा जाए तो किस पे आश्रित होते थे, सांस्कृतिक पे, अर्थव्यवस्था पे, धर्म पे या फिर विज्ञान पे। तो देखिए सबसे जरूरी आपका होता है पेट। अगर आपका पेट नहीं भरेगा तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ना तो आपके पास संस्कृति रहेगा, ना धर्म रहेगा, ना विज्ञान रहेगा। तो सबसे बड़ी चीज होती है आपके पास अर्थव्यवस्था, यानी कि मानव समाज विलक्षण है क्योंकि उनका मुख्य स्रोत जो है वो क्या है आपका अर्थव्यवस्था है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि हड़प्पा निम्न में से किस सभ्यता से संबंधित है। यहाँ पे भी सभ्यता से संबंधित की बात हो रही है। क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा और इसका आंसर देने का अच्छे से कोशिश कीजिएगा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है सुमेरियन सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता या फिर मेसोपोटामिया सभ्यता। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता जो है वो आपका सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है, indus valley civilization से संबंधित है और इसे कांस्य युग के नाम से भी जाना जाता है, जिसे हम लोग ब्रोंज एज कह सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी, क्यों थी ये आपको बताना है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है वह नगरीय सभ्यता थी, उनकी अपनी लिपि थी या फिर उनकी खेतीहर अर्थव्यवस्था थी, या फिर उनका विस्तार जो था वो नर्मदा घाटी तक था। इन सभी में से एग्जैक्ट क्या कारण हो सकता है? तो देखिए, इसको समझने से पहले आप गैर आर्यों के बारे में कुछ चीजों को जान लें। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं गैर आर्यों की, गैर आर्य यानी आर्य लोगों जब नहीं आए थे उस समय की बात हो रही है। तो अगर उस समय हम लोग बोले तो सिंधु घाटी का अंतर जो है वो मृदभांड, जिसे हम लोग बर्तन कहते हैं, के आधार पर किया जाता था। किसके आधार पर सिंधु घाटी का अंतर किया जाता था? तो वो था आपका मृदभांड के आधार पर उसका अंतर किया जाता था। यह मृदभांड जो रहता था वो आपका बेसिकली लाल रंग का हुआ करता था। लाल रंग का वो होता था, लेकिन उसमें डिजाइन या फिर कह सकते हो पेंटिंग करके उसको काले रंग से पेंट किया जाता था या फिर बोल सकते हो डिजाइन किया जाता था। और वैदिक काल में जो भी घड़े या फिर मटके बनते थे वो आपका ग्रे कलर के हुआ करते थे। और अगर बेसिकली आर्य की बात की जाए तो आर्य का मुख्य स्रोत जो था, आय का स्रोत, वो था आपका पशुपालन और कृषि, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में कृषि, व्यापार और उद्योग था और यह शहरी व्यवस्था। That means क्या है कि सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वहाँ नगरीय सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी? तो वहाँ की सभ्यता जो थी वो नगरीय सभ्यता थी, शहरीकरण सभ्यता थी। वहाँ पे व्यापार का उद्गम हो चला था, उद्योग वहाँ पे बने थे और कृषि व्यापार भी होने लगा था, इसलिए यहाँ का व्यवस्था कैसा था? तो वो था आपका शहरीकरण व्यवस्था थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की रखे जाने वाली महत्वपूर्ण कारक क्या है। यानी कि आर्य से पहले की बात बोला जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व के रखे जाने की महत्वपूर्ण कारक क्या है, इसे पहले क्यों रखा गया है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है लिपि इसका कारक है, नगर नियोजन इसका कारक है, तांबा इसका कारक है या फिर मृदभांड इसका कारक है। तो देखिए इसमें आपका दो चीज होता है। पहला आपका नगर नियोजन कि यहाँ पे जो था वो नगर नियोजन था, यहाँ पे पूरी तरह से इसको नगर बनाने की कोशिश की जा रही थी, या फिर बोल सकते हो कि यहाँ पे कृषि व्यापार होता था, उद्योग था, इसलिए ये शहरी भी था। ठीक है, तो यहाँ पे एक नगर नियोजन हो गया, यहाँ से क्या मिला है, मृदभांड मिला है, इसलिए आपका सिंधु घाटी सभ्यता को आर्य से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक जो है वो आपका पहला नगर नियोजन है और दूसरा मृदभांड है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है। देखिए इसका सोच समझ के आंसर दीजिएगा आप ना। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है लाल रंग का, नीला रंग का, हरा रंग का या फिर पीला जिसे हम लोग पुंडू बोलते हैं उस रंग का। तो बेसिक जाहिर सी बात है कि हम लोग जस्ट पढ़े हैं कि वहाँ पे मृदभांड के जो बर्तन हुआ करते थे वो किस चीज रंग के होते थे, तो वो होते थे लाल रंग के। उसके ऊपर में जो पेंटिंग किया जाता था या फिर डिजाइन बनाया जाता था वो आपका काला रंग से बनाया जाता था, इसलिए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, पेंटिंग की बात तो होगी, अगर रंग भरने की बात होगी तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सिंधु घाटी सांस्कृतिक वैदिक सभ्यता से भिन्न है क्योंकि ये सिंधु घाटी संस्कृति जो है वो वैदिक सभ्यता से भिन्न क्यों है, आपको ये बताना है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधा थी, उनके पास चित्रलिखित लिपि थी, इनके पास लोहे और रक्षा शास्त्रों के ज्ञान का अभाव था, उपरोक्त सभी। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। उन लोगों के पास क्या था कि उसमें विकसित शहर हो रहे थे, जीवन उन लोगों का अच्छा हो रहा था, सारे चीज़ों का उद्योग का खोज हो रहा था, कृषि का विकास हो रहा था, सभी चीज़ें हो रही थी। साथ ही साथ यहाँ पे लिखित आपका लिपि जो है वो लिखा हुआ तो है, पढ़ा नहीं गया है, लेकिन यहाँ का लिपि जो है उसे लिखा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे लोहा और रक्षा शास्त्रों का ज्ञान का भी यहाँ पे अभाव था, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो है आपका कि हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है। हड़प्पा संस्कृति की जो भी आपको जानकारी मिली है उसका मुख्य स्रोत क्या है, सोच समझ के इसका आंसर दीजिएगा। बहुत सारा क्लास हम लोग इसके बारे में कर चुके हैं। देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है शिलालेख के कारण, पक्की मिट्टी की मुहावरों पर अंकित लेख के कारण, पुरातात्विक खुदाई के कारण या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए अगर हम लोग हड़प्पा संस्कृति की बात करते हैं तो वहां पे आपको लिपि तो मिली है, लेकिन लिपि जो है वो लिखित लिपि है, वहां पे पढ़ा नहीं गया है। यहाँ पे कोई भी चीज जो है वो आपको किसी चीज को पढ़ के नहीं मिला है, यहाँ पे जो भी चीज मिला है खुदाई करने के बाद मिला है। That means कि यहाँ पे पुरातात्विक खुदाई के दौरान ही हड़प्पा संस्कृति का जानकारी मिल पाता है, इसलिए आपका मुख्य स्रोत जो है वो हड़प्पा संस्कृति का आपका हो जाएगा पुरातात्विक खुदाई। ना तो यहाँ पे शिलालेख पहले आया था, ना तो आपका पक्की मिट्टी के मुहावरों पर अंकित लेख थे, यहाँ पे कुछ भी नहीं था, बस खुदाई किया गया और खुदाई के दौरान यहाँ से देखा गया कि यहाँ पे क्या क्या चीजें हैं, उसके अकॉर्डिंग वो सारे चीजों को स्टडी करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो है आपका कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलता है। यहाँ पे साक्ष्य लिखा हुआ ये प गलत हो जाएगा ना, यहाँ पे साक्ष्य कहाँ से मिलता है आपको ये बताना है, ठीक है। भारत में चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलता है, इसे आप ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, इसका आंसर दीजिएगा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा संस्कृति से, पश्चिमी सभ्यता के ताम्र पाषाण संस्कृति से, या फिर वैदिक संहिताओं से, या फिर चांदी के आहत सिक्कों से। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या समझना है, आपको दो चीज समझना है। पहला, अगर हम लोग बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान एक जगह है जहाँ से जावर और अजमेर की खान से चांदी मिला था। क्या मिला था? चांदी मिला था। वो खान कौन सा था? तो जावेर और अजमेर खान था, जो कि राजस्थान में स्थित है और यह सिंधु घाटी का स्थल है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, हड़प्पा संस्कृति, क्योंकि हड़प्पा संस्कृति को ही हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। यानी कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य आपका हड़प्पा संस्कृति से मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है। मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है, यानी कि इसका प्रारंभ कब से हुआ ये आपको बताना। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है पूर्व आर्य के समय, उत्तर वैदिक काल के समय, मौर्य काल के समय, या फिर पाषाण काल के समय। तो देखिए इसके लिए आपको कुछ चीजों को समझना बहुत जरूरी है। अगर हम लोग बात करते हैं मूर्ति पूजा का, तो मूर्ति पूजा का आरंभ जो था वो आर्य के आने से पहले, यानी वैदिक सभ्यता के पहले की बात हो रही है, और इससे पहले था आपका सिंधु घाटी सभ्यता, जो था आपका पूर्व आर्य के समय का। यानी कि मूर्ति पूजा का आरंभ आपका कब का माना जाता है, तो वह है आपका पूर्व आर्य, यानी कि आर्य से पहले का जो था ये आपका आरंभ करता है। मूर्ति पूजा का आरंभ जो है वो आपका पूर्व आर्य से माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न पशुओं में से किसी एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों से निरूपण नहीं हुआ है, यानी कि उसका कौन सा चीज है जो यहाँ पे निरूपित नहीं है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है गाय, हाथी, गेंडा या फिर बाघ। तो देखिए निरूपित क्या क्या है पहले हम लोग उसको समझते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि निरूपित पशु कौन कौन से हैं, तो वो आपके हाथी हैं, गेंडा है, बाघ है, हिरन है, भेड़ा है। ये सारे जानवर जो है वो यहाँ पे निरूपित हैं, हड़प्पा संस्कृति में पाई गई है। लेकिन यहाँ पे निरूपित कोई अगर जानवर नहीं है तो वह है आपका गाय, क्योंकि गाय का उल्लेख जो है वो आर्य के प्रारंभ के बाद हुआ है, जिनका मुख्य स्रोत जो था वो पशुपालन था, इसीलिए गाय का आरंभ जो है वो वैदिक काल में हुआ है। ये आपको याद रखना है कि गाय का आरंभ कब हुआ है, वो आपका वैदिक काल में हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है। हड़प्पा स्थल नहीं है ये आपको बताना है, सोच समझ के आंसर दीजिएगा। आपके पास ऑप्शन में है चंदू दोहड़ो, कोट दीजी, सोहगौरा या फिर देसलपुर। इनमें से कौन एक ऐसा है जो हड़प्पा स्थल का नहीं है? तो देखिए इसका आपका करेक्ट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा सोहगौरा। अगर हम लोग सोहगौरा की बात करते हैं तो सोहगौरा जो है वो यूपी के गोरखपुर में स्थित है। कहाँ है? यूपी के गोरखपुर में है। यहाँ का फेमस नदी जो है वो आपका है राप्ती नदी। कौन सा नदी है? राप्ती नदी है। सोहगौर कहाँ स्थित है? तो यूपी के गोरखपुर में स्थित है। अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो ये एक मौर्यकालीन स्थल है। कौन सा स्थल है ये? ये एक मौर्यकालीन स्थल है। यहाँ पर ताम्र पत्र अभिलेख मिला है। क्या मिला है? ताम्रपत्र अभिलेख मिला है। ताम्रपत्र में मौर्य का अन्नागार का भी उल्लेख यहाँ से मिलता है। कहाँ से? सोहगौर से। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट और इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एक जुते हुए खेत की खुदाई कब की गई थी? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मोहनजोदड़ो में, कालीबंगा में, हड़प्पा में या फिर लोथल में। चलिए इसका करेक्ट आंसर समझने से पहले हम लोग इसके बारे में कुछ बेसिक सा चीज को स्टडी करते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं कालीबंगा की, तो कालीबंगा जो है आपका राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। यहाँ का अगर नदी की बात करें तो यहाँ का नदी जो है वो आपका घाघरा है, जिसे हम लोग सरस्वती नदी भी कहते हैं। यहाँ से अलंकृत ईंट मिली है, चूड़ी मिले हैं, जुते हुए खेत मिले हैं, हल मिले हैं, हवन कुंड, ये सब सारे चीजें जो है वो यहाँ से मिले हुए हैं। That means आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है आपका कालीबंगा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से ये आपको सारी चीजें मिली है, अलंकृत ईंट मिली है, चूड़ी मिली है, जुते हुए खेत मिले हैं, हल मिले हैं, ये सारी चीजें जो है वो यहाँ से मिले हैं। खुदाई करता, जब इनकी खु-, इसकी खुदाई हो रही थी, उस खुदाई करता व्यक्ति का नाम जो है वो आपका है बाल कृष्ण थापर, जिसे बीके थापड़ कहते हैं, और बृजवासी लाल है जिसे बीबी लाल बोलते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ये आपका टॉपिक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो देखिए इस तरह से हम लोग indus valley civilization का फर्स्ट पार्ट जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। ये सारा टॉपिक जो है वो आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारा टॉपिक आपको कैसा लग रहा है, वीडियो आपके लिए यूजफुल है या नहीं है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लग रही होगी तो प्लीज वीडियो को अपने सारे फ्रेंड सर्कल, सारे रिलेटिव में शेयर जरूर कीजिएगा। जिनको अभी एग्जाम लिखना है उन सारे लोगों को ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। मैं सारा का सारा टॉपिक जो है पेपर वन और पेपर टू दोनों का मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो कवर अप करने का कोशिश करूंगी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन से जो है आपका कि सौंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, हड़प्पा से प्राप्त हुआ है, लोथल से प्राप्त हुआ है या फिर कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि सप्त सौंधव सभ्यता का महान स्नानागार जो है वो आपका मिलता है मोहनजोदड़ो से, जहाँ पर कहा जाता है कि स्नानागार का साइज जो है वो 55 मीटर लंबा और 33 मीटर चौड़ा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस पुरा स्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं। किस सभ्यता में आपको नाव के चित्र या फिर बोल सकते हैं मॉडल देखने को मिलता है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा एवं कोटदीजी से, कालीबंगा और रोपड़ से, या फिर धौलावीर एवं भगप्राव से, या फिर मोहनजोदड़ो एवं लोथल से। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता में आपका नाव का मॉडल या फिर चित्र जो है वो आपका मिलता है मोहनजोदड़ो एवं लोथल से। देखिए अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं मोहनजोदड़ो एवं लोथल की, तो यहाँ से तो ये चीज़ तो मिला ही है, साथ ही साथ अगर हम लोग बेसिकली लोथल की बात करें तो यहाँ से आपका बंदरगाह वाला स्थान भी मिलता है। लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल आपका स्थित है गुजरात में। यहाँ का नदी कौन सा नदी है? भोगवा नदी है। और कहा जाता है कि लोथल से जो है आपका विदेशी मुद्रा मिला है, हाथी का दांत मिला है और सती प्रथा का प्रमाण भी जो है वो आपका यहीं से मिलता है। साथ ही साथ गोदीवाड़ा भी यहाँ से मिलता है। तो ये आपको याद रखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदड़ो एवं लोथल से क्या क्या चीज़ें मिले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। सत्य की बात नहीं हो रही है, असत्य की बात हो रही है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है नगरों में नलियों का शुद्ध व्यवस्था था, बिल्कुल था वहाँ पे, क्योंकि वो सिंधु घाटी सभ्यता जो था वो शहरी सभ्यता थी। यहाँ पे व्यापार एवं वाणिज्य उन्नत दशा में था, तो बिल्कुल था, क्योंकि उन्नत दशा में था तभी तो वो शहरीकरण था ना। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है कि मातृ देवी की उपासना की जाती थी, तो जी हाँ बिल्कुल की जाती थी, वहाँ पे धर्म को भी बहुत हद तक लोग मानते थे। नेक्स्ट आपका है कि लोग लोहे से परिचित थे, तो जी नहीं, उस टाइम में लोग लोहे से परिचित नहीं थे, ये वैदिक काल के समय के बाद जो है आपका लोहा आया है, ठीक है, तो उस समय लोहे से लोग परिचित नहीं थे, ये आपका इसमें असत्य ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है, क्यों जानी जाती है, किस चीज़ के लिए जानी जाती है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है अपने नगर नियोजन के कारण, तो जी हाँ अपने नगर नियोजन के कारण जो है वो हड़प्पा सभ्यता जानी जाती है। साथ ही साथ मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए जानी जाती है, तो जी हाँ यहाँ पे मोहनजोदड़ो भी है और हड़प्पा भी है, दोनों है। नेक्स्ट है आपका कि अपने कृषि संबंधित कार्यों के लिए और अपने उद्योग के लिए, तो जी हाँ वहाँ पे कृषि भी बहुत ज़्यादा था, पशुपालन भी था और साथ ही साथ उद्योग भी थे जो डेवलप हो रहे थे, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसका सुमेलन नहीं है, यानी कि कौन सा इसमें से ऑप्शन जो है आपका करेक्ट नहीं है। जो भी आपके पास मेल दिए हुए हो उन मेल में से कौन सा ऐसा मेल है जो आपका गलत है इसमें। देखिए अगर हम लोग बात करते हैं आजमगढ़पुर की, तो ये आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो कालीबंगा भी आपका जो है वो हरियाणा में स्थित है, तो जी नहीं, कालीबंगा जो है आपका हरियाणा में स्थित नहीं है। कालीबंगा आपका स्थित है राजस्थान के हनुमानगढ़ में, हनुमानगढ़ इसका जिला हो गया। लोथल गुजरात में है, बिल्कुल है। रोपड़ आपका पंजाब में है, जी हाँ बिल्कुल है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा कि ये सम्मेलन जो है वो आपका गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन सा केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? देखिएगा उत्तर प्रदेश की बात हो रही है ना, कि इसमें से कौन सा ऐसा सभ्यता है जो आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कालीबंगा, लोथल, आलमगढ़पुर और हुलास। तो इसमें से कौन सा आपका जो केंद्र है वो आपका उत्तर प्रदेश में उपस्थित है? तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं तो ये आपका, अगर हम लोग कालीबंगा की बात करती हैं तो कालीबंगा जो है आपका राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट आपका लोथल है, लोथल आपका कहाँ स्थित है? ये आपका गुजरात में है। आलमगढ़पुर आपका यूपी में है। अभी जस्ट आपने ऊपर में भी क्वेश्चन में देखा है कि ये कहाँ है, यूपी में उपस्थित है। अगर हम लोग बात करते हैं हुलास की, तो हुलास एक ऐसा जगह है जो आपका अनोन जगह है, जो कि आपका ये भी यूपी में स्थित है, यूपी के सहारनपुर में ये स्थित है। तो ये आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन थ्री और फोर, ये दोनों ऑप्शन आपकी इसमें करेक्ट हो जाएंगे कि उत्तर प्रदेश से आपके आलमगढ़पुर भी है, उत्तर प्रदेश में आपके आलमगढ़पुर भी है और हुलास भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में है? गुजरात में आपकी बात हो रही है। देखिए अभी आप जस्ट अभी बताया ना कि कौन सा गुजरात में है, आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है लोथल, डाबरकोटा, कालीबंगा या फिर राखीगढ़ी। तो आपका करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? लोथल। लोथल जो है आपका हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित है। अगर हम लोग बात करते हैं डाबरकोटा की, तो डाबरकोटा कहाँ स्थित है? ये आपका बलूचिस्तान में स्थित है। कहाँ है? बलूचिस्तान में स्थित है। कालीबंगा आपका राजस्थान में स्थित है। और राखीगढ़ी, राखीगढ़ी कहाँ स्थित है? राखीगढ़ी आपका हरियाणा में स्थित है। देखिए आप सारे जगह और उसके कहाँ कहाँ वो जगह जो है वो स्थित है, इन सारे चीज़ों को आप इस वीडियो में अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा, अच्छे से सीख लीजिएगा। जब जब ऑप्शन आएगा तब तब आप याद करते रहिए, बस आप कभी भी इसको नहीं भूल पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि हड़प्पा संस्कृति के निम्न स्थलों में से कौन सा सिंध में उपस्थित है? किसमें उपस्थित है? सिंध में उपस्थित है। अगर हम लोग सिंध की बात करें तो सिंध आपका पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ है? पाकिस्तान में स्थित है, ये आपको याद रखना चाहिए। अगर हम लोग इसका ऑप्शन देखें तो आपका पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंदूदोहड़ो या सुरकोंडा। तो देखिए इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए अगर हम लोग हड़प्पा संस्कृति की बात करती है तो हड़प्पा संस्कृति आपका मोहनजोदड़ो भी है और चंदूदोहड़ो भी है। तो इसलिए आपका सिंध प्रांत में अगर सिंध घाट में उपस्थित पूछा है कि हड़प्पा संस्कृति जो है वो सिंध के में किसमें उपस्थित है, तो आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो और चंदू दोहड़ो में। चलिए इससे रिलेटेड हम लोग कुछ बेसिक फैक्ट को समझते हैं। जैसे अगर हम लोग पाकिस्तान के सिंध की बात करते हैं ना, यहाँ पे सिंध एक चीज़ आया तो सिंध आपका एक प्रांत होता है। पाकिस्तान में प्रांत को ना बेसिकली चार भागों में बांटा गया है और इस प्रांत को सूबा कहा जाता है। क्या बोला जाता है? सूबा कहा जाता है। कौन कौन से प्रांत है? तो आपका पंजाब है, सिंध है, बलूचिस्तान है और चौथा आपका है खैबर पख्तूनख्वा। आपको याद रखना, ये लिखा हुआ नहीं है, बस आप सुन के समझ लीजिए इसको कि नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा। चौथा आपका है खैबर पख्तूनख्वा। ये आपके चार प्रांत हैं। अगर हम लोग बात करते हैं हड़प्पा की, तो हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में आता है। किस प्रांत में आता है? पंजाब प्रांत में आता है। साथ ही साथ मोहनजोदड़ो और चंदू दोहड़ो जो है वो आपके सिंध प्रांत में आते हैं और सुरकोटा की बात करें तो ये आपके गुजरात प्रांत में आते हैं। तो ये आपको याद रखना, हड़प्पा किस प्रांत में आता है? पंजाब प्रांत में आता है। मोहनजोदड़ो और चंदू दोहड़ो किस प्रांत में आते हैं? तो सिंध प्रांत में आते हैं और सुरकोटा आपका गुजरात प्रांत में आते हैं। टोटल प्रांत कितने हैं? चार हैं। प्रांत को क्या बोला जाता है? सूबा कहा जाता है। ये कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में स्थित है। तो ये आपको याद रखना है। पाकिस्तान के प्रांत को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। उसी का एक भाग आपका सिंध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि मोहनजोदड़ो निम्न में से कहाँ पर स्थित है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है भारत के गुजरात राज्य में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, भारत के पंजाब राज्य में या फिर अफगानिस्तान में। तो देखिए पाकिस्तान के सिंध प्रांत में ये उपस्थित है। जस्ट हम लोग पढ़े हैं कि मोहनजोदड़ो और चंदू दोहड़ो ये दोनों जो है आपके किस प्रांत में है? तो सिंध प्रांत में है। किसके सिंध प्रांत में? तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। यानी कि मोहनजोदड़ो जो है आपका पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। साथ ही साथ चंदू दोहड़ो भी जो है वो आपका पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। गुजरात में कौन सा है, पंजाब में कौन सा है, ये सब आपको याद रखना है। अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान एक प्रांत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चंदू दोहड़ो के उत्खनन का निर्देशन कौन किया था? आपका उसका उत्खनन का या फिर बोल सकते हो खुदाई का जो है उसका निर्देशन कौन किया था? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है J N McKenna, sir John Marshall, I E Hiller ने या फिर सन आर एल स्टील ने। तो देखिए इसको समझने से पहले इसके बारे में आप कुछ बेसिक फैक्ट को समझ लीजिए। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं चंदू दोहड़ो की, तो चंदू दोहड़ो जो है आपका पाकिस्तान के नवादा शाह जिले के सिंध प्रांत में स्थित है। आपको ये भी याद रखना है किस जिले में है, तो नवाब शाह जिले में स्थित है ना, सिंध प्रांत में है। तो आपको पता है सिंध प्रांत में कौन कौन से हैं, चंदू दोहड़ो है और दूसरा आपका मोहनजोदड़ो है। देखिए अगर इसकी खुदाई की बात की जाए तो इसकी खुदाई जो हुई थी वो फर्स्ट टाइम खुदाई हुई थी आपकी 1931 में। किसने किया था? तो ये किया था आपका गोपाल मजूमदार के द्वारा किया गया था। इसे हम लोग बेसिकली इस शहर को दुर्ग रहित शहर माना जाता है और इसे बेसिकली औद्योगिक शहर भी कहा जाता है, क्योंकि उस समय यहाँ पे उद्योग भी जो थे वो काफ़ी ज़्यादा फल फूल रहे थे। अगर नेक्स्ट हम लोग देखिए इसमें इसी का एक पार्ट है, ये तो आपका पहला खुदाई की बात की जा रही है। अगर लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन में दिया रहे तभी आप 1931 कीजिएगा, वरना आपके पास नेक्स्ट जो ये दिया हुआ है कि उन्नीस से 36 के आसपास में जे एन मैकानन के द्वारा इसकी खुदाई की गई थी। तो आपके पास ऑप्शन में जे एन मैकानन दिया हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, जे एन मैकानन हो जाएगा, क्योंकि इसकी खुदाई दो बार की गई थी। पहला खुदाई जो हुआ था आपका 1931 में हुआ था, जिसको खुदाईकर्ता का नाम क्या था, गोपाल मजूमदार था। तो अगर आपके पास गोपाल मजूमदार ऑप्शन में ना रहे तो आपको ऑप्शन में क्या टिक करना है, जे एन मैकेनन करना है, क्योंकि यहाँ पे खुदाई दो बार हुई थी। पहला खुदाई 1931 में हुई थी और दूसरा खुदाई आपका 1935 और 36 में हुई थी। तो आपके पास ऑप्शन में जे एन मैकेनन दिया हुआ है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जे एन मैकेनन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में नहीं है नहीं पूछा है, कौन सा स्थान है जो अब पाकिस्तान में स्थित है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल या फिर आलमगीरपुर। तो देखिए आपसे एक लाइन से समझिए, कालीबंगा कहाँ स्थित है, राजस्थान में स्थित है। हड़प्पा कहाँ स्थित है, तो हड़प्पा आपका पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। पंजाब प्रांत के माउंट गोमरी जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है, तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के गोमरी जिले में स्थित है। वहीं अगर हम लोग लोथल की बात करें तो लोथल आपका कहाँ स्थित है, तो ये आपका स्थित है गुजरात में। साथ ही साथ आलमगीरपुर कहाँ स्थित है, तो ये आपका यूपी में स्थित है। That means इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान जो है वो पाकिस्तान में है, तो जी हाँ बिल्कुल सही जवाब, इसका आंसर क्या हो जाएगा, हड़प्पा। हड़प्पा जो है वो आपका पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ पे स्थित है, तो गुजरात प्रांत में स्थित है। गुजरात प्रांत के किस जिले में स्थित है, तो माउंट गोबरी जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जो है आपका कि रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह अभी कहाँ है या फिर वो कहाँ है। आपके पास क्वेश्चन में ऐसे भी आ सकता है। तो आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कि ये पंजाब में है या फिर सौराष्ट्र में है या फिर पूर्वी उत्तर प्रदेश में है या फिर राजस्थान में है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका सौराष्ट्र में स्थित है। तो इस तरह से आपका indus valley civilization का पार्ट टू जो है वो कंप्लीट होता है। अभी तक हम लोग टोटल 25 क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर चुके हैं। इसमें लगभग 50 से 60 क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं। विद कॉन्सेप्ट हम लोग सारे क्वेश्चन को अच्छे से स्टडी कर रहे हैं। इसमें सारा क्वेश्चन आपका क्लियर कराया जाएगा। ancient india जो है आपका बहुत जल्दी खत्म होने वाला है। इसमें कोई भी टॉपिक आपका नहीं छूटा है, सारे टॉपिक को हम लोग कवर अप करने का कोशिश किए हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड सर्कल, अपने रिलेटिव जो भी एग्जाम लिख रहे हैं सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलान से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, यानी कि जिस तरह से आपके पास यहाँ पे दिया हुआ है तो इसको मिला के बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसके लिए करेक्ट होगा। इस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमेशा इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक नए क्वेश्चन, तो आपको इसको अच्छे से समझना है। देखिए इसके लिए आप बेसिक समय आपको कुछ ट्रिक भी बताऊंगी ताकि आपको बनाने में परेशानी ना हो। अगर आपको एक से दो नाम भी अगर याद रहेंगे तब भी आप ऑप्शन को सही करके आइएगा, गलत आपका नहीं होगा। देखिए अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो आपके पास जगह का नाम और इसके खोजकर्ता का नाम दिया हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखें तो हड़प्पा, हड़प्पा का खोज किसने किया था, तो बहुत इजी सा है, हड़प्पा का खोज किया था दयाराम साहनी ने। अगर आप यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो देखिए यहाँ पे ए में फोर दिया हुआ है, यहाँ तो ये तो आपका होगा नहीं क्योंकि एक आपका क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, यहाँ पे ए का वन दिया हुआ है और यहाँ पे भी ए का फोर दिया हुआ है। That means आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए का थ्री हो जाएगा। यानी कि बिना देखे अगर आपका फर्स्ट का आंसर अगर आपको पता है तो बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। वहीं अगर हस्तिनापुर का देखें तो हस्तिनापुर का क्या हो जाएगा, बीवी लाल हो जाएगा। तक्षशिला का आपका हो जाएगा जॉन मार्शल और कोलंबिया का आपका हो जाएगा एनजी मजूमदार। तो इस तरह से अगर आपको एक से दो का भी नाम पता है तो आप इस तरह के क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से बना के पूरा फुल मार्क्स आप अचीव कर सकते हैं। चलिए इसी तरह का हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपके पास है। यहाँ पे भी आपको नाम में ही मैच करना है। जैसे सबसे पहले आपका दिया हुआ है मुंडा, तो देखिए मुंडा का आपका क्या हो जाएगा, तो मुंडा का आपका हो जाएगा जम्मू कश्मीर। मुंडा का क्या हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे भी आपका ये बहुत आसानी से बन जाएगा क्योंकि यहाँ पे भी आपका उसी तरह से दिया हुआ है। ए का आपका वन दिया हुआ है तो ए का वन है नहीं, ए का टू दिया हुआ है ये भी नहीं है, यहाँ पे ए का फोर दिया हुआ है ये भी नहीं है, ए का क्या है थ्री है। That means इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। बाकी का आप देख लीजिए, दैमाबाद का क्या हो जाएगा, दैमाबाद का आपका हो जाएगा महाराष्ट्र, कालीबंगा का राजस्थान और आपका राखीगढ़ी का हो जाएगा हरियाणा। तो इस तरह से आपका ये भी बहुत ही आसानी से मैच हो गया। चलिए इस तरह के और भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जगह और उसके नदी का नाम, ठीक है। जैसे हड़प्पा, हड़प्पा कहाँ स्थित है, हड़प्पा आपका रावी नदी में है। कालीबंगा कहाँ, तो कालीबंगा आपका घाघर या बोल सकते हैं सरस्वती नदी में। लोथल का कौन सा नदी है, तो ये आपका भोगवा नदी। रोपड़ का कौन सा नदी है, तो रोपड़ का आपका हो जाएगा सतलज नदी। तो इस तरह से इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो देखिए इस ये आपका ऑप्शन फंसाने वाला था क्योंकि देखिए यहाँ पे ए का यहाँ पे थ्री भी दिया हुआ है, यहाँ पे भी ए का थ्री दिया हुआ है। That means अगर आपको सेकंड ऑप्शन का पता हो तभी आप इसको सही कर सकते हैं, अन्यथा आपका ये गलत हो जाएगा। जैसे कालीबंगा का क्या था, घाघर था। अब यहाँ पे सेकंड में क्या दिया हुआ है, तो सेकंड का सेकंड दिया हुआ है ये आपका ऑप्शन ए में। That means आपका ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन बी में क्या दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको एक या दो नाम भी पता हो तो भी। यहाँ पे जगह का नाम दिया हुआ है, नदी का नाम दिया हुआ है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे भी नदी का नाम दिया हुआ है, तो सबसे पहले तो हम लोग आसानी से देख लेंगे कि हड़प्पा कहाँ है, रावी नदी, रावी नदी हड़प्पा में है। तो आपका फर्स्ट का सेकंड हो गया। यहाँ पे भी आपका ये आंसर बनाना बहुत आसान है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे ए का टू यहाँ पे एक ही जगह पे दिया हुआ है, यहाँ पे ए का वन दिया हुआ है, ये तो होगा नहीं, ए का फोर भी नहीं होगा, ए का थ्री भी नहीं होगा। That means यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए का टू हो जाएगा। यहाँ पे हस्तिनापुर कौन सा नदी है, हस्तिनापुर में, तो हस्तिनापुर में आपका है गंगा नदी। और नागार्जुन कोंडा में कौन सा नदी है, तो यहाँ पे आपका है कृष्णा नदी। और पठान में आपका कौन सा नदी है, तो ये है आपका गोदावरी नदी। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को, सारे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन चारों क्वेश्चन को आप अच्छे से रिविजन कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है या फिर था। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इससे रिलेटेड हम लोग कुछ बेसिक फैक्ट को समझते हैं, जो कि फैक्ट आप पहले से समझ चुके हैं। जब हम लोग indus valley civilization का फर्स्ट पार्ट कर रहे थे उसी में मैं आपको सारे टॉपिक को अच्छे से क्लियर कराएंगे, लेकिन फिर से आप एक बार समराइज कर लीजिए।
जैसे बात करते हैं हड़प्पा की, हड़प्पा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में माउंट गोमरी जिले में स्थित है, ये आपको याद रखना है। दूसरा इसका नदी कौन सा है? तो इसका नदी रावी नदी, यहाँ पे रवि हो गया है, रावी नदी है, रावी नदी के तट पे स्थित है। मोहनजोदड़ो की बात करें तो मोहनजोदड़ो भी आपका पाकिस्तान में है, लेकिन ये सिंध प्रांत में है। प्रांत कितने हैं टोटल? चार प्रांत हम लोग पढ़े हैं पिछले क्लास में, जिसमें से आपका हड़प्पा जो है वो पंजाब प्रांत में आता है, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में, और मोहनजोदड़ो जो है वो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में आता है। यहाँ ये कौन सा जिला है? इसका जिला आपका लरकाना जिला है। नदी कौन सी है? सिंधु नदी है, ठीक है। वहीं अगर हम लोग लोथल की बात करते हैं तो लोथल आपका गुजरात के भोगवा नदी में स्थित है, ये आपका अहमदाबाद में स्थित है। That means इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा हो जाएगा। कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो कहाँ स्थित है भारत में? तो वो हड़प्पा में स्थित है, या बोल सकते हैं हड़प्पा के पाकिस्तान में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि वह हड़प्पीय नगर जिसकी प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है किस नदी पर स्थित है? बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन, इसका आंसर आप बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है नर्मदा नदी, माही नदी, भोगवा नदी या फिर भीमा नदी। तो कौन सा नदी हो जाएगा यहाँ पे? इसका नदी आपका हो जाएगा भोगवा नदी के हड़प्पीय नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातात्विक स्थल करता है, वो नदी कौन सा है? तो वह है आपका भोगवा नदी। जस्ट यहाँ पे देखें गुजरात का कौन सा नदी? भोगवा नदी। कहाँ स्थित है? लोथल में स्थित है। जगह कौन सा है? अहमदाबाद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर कौन सा है? कौन सा नगर नगर पतन नगर कौन सा है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा है, कालीबंगा है, लोथल है या फिर मोहनजोदड़ो है। तो जी है, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि पतन नगर जो है आपका सिंधु घाटी का, सिंधु घाटी सभ्यता का वो है आपका लोथल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? सबसे महत्वपूर्ण विशेषता की बात की जा रही है, विशेषता बहुत सारा है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है यहाँ का? पक्की ईंट से बनी इमारत, प्रथम असली मेहराब या फिर कला और वास्तुकला या फिर उपरोक्त में एक में से अधिक। तो देखिए अगर यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले तो ये तो आपका हंड्रेड परसेंट है कि पक्की ईंट से बनी इमारत है, लेकिन कला और वास्तुकला जो है वो थोड़ा मोड़ा है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ कला और वास्तुकला भी यहाँ पे थोड़े मोड़े मिले हैं, लेकिन प्रथम असली मेहराब जो है वो यहाँ पे नहीं है। That means इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो इस तरह से भी आपके पास कभी कभी ऑप्शन में दे सकता है अगर एक से अधिक हो तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? कौन सा बंदरगाह? तो हड़प्पा का बंदरगाह है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है सिकंदरिया, लोथल या फिर महास्थानगढ़, नागपट्टनम। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा का एक बंदरगाह कौन सा है? तो वह है आपका लोथल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि निम्न में से किस हड़प्पीय कालीन स्थल से हल का टेराकोटा, टेराकोटा का मतलब क्या होता है? मिट्टी का ना, तो मिट्टी का हल कहाँ से मिला है? हल तो मिला है लेकिन मिट्टी का हल कहाँ से मिला है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, इसका आपका आंसर कुछ और होगा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है धौलावीरा, मनावली, लोथल या फिर कालीबंगा। तो देखिए यहाँ पे आपका ये कंफ्यूजन करने वाला क्वेश्चन है, क्योंकि अगर हम लोग देखे हैं तो कालीबंगा से मिला है, जुता हुआ खेत मिला है और हल मिला है, लेकिन कालीबंगा में मिला है, लेकिन इसका आंसर आपका कालीबंगा नहीं होगा। कालीबंगा क्यों नहीं होगा? रीजन इसका यही है कि यहाँ से आपका जो हल मिला है वो हल आपका मिट्टी का नहीं है। मिट्टी का हल जो है वो आपका हरियाणा के बनावली से मिला है। कहाँ से मिला है? हरियाणा के बनावली से मिला है। तो ये आपको याद रखना है कि टेराकोटा, हल का टेराकोटा जो है वो कहाँ से मिला है? हरियाणा के बनावली से मिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? स्थल है नहीं पूछा है, नहीं है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कालीबंगा, रोपड़, पाटलिपुत्र या फिर लोथल। तो देखिए इसे भी आपको समझने का जरूरत है। देखिए अगर हम लोग कालीबंगा की बात करते हैं तो कालीबंगा कहाँ स्थित है? राजस्थान में स्थित है। कहाँ पे कौन सा नदी यहाँ का है? तो यहाँ का नदी है आपका घाघरा नदी या फिर बोल सकते हैं सरस्वती नदी। रोपड़ की बात करें तो रोपड़ में आपका क्या है? रोपड़ आपका पंजाब में स्थित है। कौन सा नदी यहाँ पे है? तो यहाँ पे आपका सतलज नदी है। वहीं अगर लोथल की बात करें तो लोथल कहाँ है? गुजरात। यहाँ का नदी कौन सा है? भोगवा नदी। तो आपका इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पाटलिपुत्रम। पाटलिपुत्रम जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में हड़प्पा का बृहद स्थल कौन सा था या फिर कौन सा है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है राखीगढ़ी, धौलावीरा, कालीबंगा या फिर लोथल। देखिए बृहद स्थल आपका क्या हो जाएगा? लोथल। ये कहाँ पे है? तो ये आपका हरियाणा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पूरा स्थल कौन सा है? कौन सा स्थल? हड़प्पन पूरा स्थल कौन सा है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है आलमगीरपुर, कालीबंगा, लोथल या फिर राखीगढ़ी। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर भी क्या हो जाएगा आपका? राखीगढ़ी। देखिए यहाँ पे बृहद स्थल दिया हुआ है, यहाँ पे हड़प्पन पूरा स्थल दिया हुआ है। तो चाहे आपके पास बृहद स्थल दे या फिर आपके पास हड़प्पन पूरा स्थल दे, आपका कहाँ हो जाएगा? राखीगढ़ी में हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिस नदी के तट पर बनी है वह कौन सी है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है सिंधु है, चेनाब है, झेलम है या फिर गंगा है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं तो स्थापित सिंधु घाटी का जो नदी है आपका दो ठे है। पहला है आपका सिंधु और दूसरा है आपका चेनाब। यहाँ पे ऑप्शन में आपका ए एंड बी होगा या फिर एक और दो होगा। तो इसे आप अच्छे से कर लीजिएगा अगर आपके पास इस तरह से दिया रहे तो। अच्छा हाँ, यहाँ पे सिर्फ एक और दो नहीं होगा, यहाँ पे सिंधु भी है, चेनाब भी है और झेलम भी है, तीनों है। That means आपका इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और तीन, यहाँ पे तीनों है आपके पास। यहाँ पे एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया रहेगा ना एग्जाम टाइम में कि ए और बी या फिर ए बी या फिर बी सी या फिर ए बी सी तीनों या फिर कोई नहीं, इस तरह से करके आपके पास ऑप्शन दिया रहेगा। तो यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता जिस नदी पर बनी है वह आपका सिंधु नदी है, चेनाब नदी है और झेलम नदी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? ध्यान से समझिएगा, इसका आंसर देने का कोशिश कीजिएगा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है पशुपति शिव की, इंद्र और वरुण की, ब्रह्मा की या फिर विष्णु की। तो जी हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता से आपका मिला है पशुपति शिव की मूर्ति। और क्या मिला है? पशुपति शिव मिला है और यहाँ से आपका मिला है मातृ देवी की मूर्ति मिली है। तो ये आपको याद रखना है। अगर यहाँ पे पूजा स्थल की बात की जाए तो यहाँ पे सिर्फ पशुपति शिव की मूर्ति मिली है और महादेवी की मूर्ति मिली है। तो ये आपको याद रखना है। और इन सभी का युग जो है वो कब से शुरू हुआ है? तो वैदिक काल से शुरू हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे, यानी कि पहली बार जो खुदाई किया था वो व्यक्ति कौन थे, या फिर खुदाई कर, करने वाले प्रभारी जो मेन हेड आदमी होते हैं वो कौन थे? लॉर्ड मैकाले थे, सर जॉन मार्शल थे, क्लाइव थे या फिर कर्नल टाड थे। तो देखिए इसको आप ध्यान से समझिए क्योंकि इसमें आपका थोड़ा सा आंसर जो है वो घोचपोच होने वाला है। यहाँ पे आपके पास जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो मुख्य प्रभारी दिया हुआ है, ये भी याद रखिएगा। तो प्रभारी जो थे यहाँ पे वो थे आपके सर जॉन मार्शल। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं कि हड़प्पा के खुदाई करता कौन थे, तो हड़प्पा की खुदाई करता आपके थे दयाराम साहनी और मोहनजोदड़ो जो खुदाई करता थे आपके रखाल दास बनर्जी। हड़प्पा का नाम या फिर जानकारी जो दिए थे वो थे आपके चार्ल्स मैसन। तो पहली खुदाई करता जो थे वो कौन थे आपके कनिंघम थे। लेकिन यहाँ पे सर जॉन मार्शल क्यों है? क्योंकि सर जॉन मार्शल जो थे वो महानिर्देशक थे। क्या थे ये? महानिर्देशक या फिर बोल सकते हैं मेन प्रभारी थे। तो ये आपको याद रखना है कि इसका खुदाई जो है मोहनजोदड़ो हड़प्पा की खुदाई जो है ये बहुत सारे लोगों ने किया। जैसे यहाँ पे दयाराम साहनी ने हड़प्पा को किया है और रखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो को किया है। साथ ही साथ इसकी जानकारी जो फर्स्ट टाइम दी गई थी वो थे आपके चार्ल्स मैसन। लेकिन और खुदाई करता जो फर्स्ट टाइम जिन्होंने खुदाई किया था, जिन्होंने उसे बीच में छोड़ दिया था, उसकी खुदाई करना बंद कर दी थी, वो थे आपके कनिंघम। लेकिन महानिर्देशक जो थे जिस जिन्होंने इसे पूरा किया वो थे आपके सर जॉन मार्शल। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 43 से जो है आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वह कौन थे? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है रखाल दास बनर्जी तथा दयाराम साहनी, या फिर जॉन मार्शल तथा ईश्वरीय प्रसाद, या फिर आशीर्वाद लाल श्रीवास्तव या तथा रंगनाथ राव, या फिर माधव स्वरूप वत्स एवं वीपी राव। तो आपको ऑप्शन देके समझ में आ गया होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोजकर्ता जो है वो दो भारतीय हैं। पहला आप रखाल दास बनर्जी तथा दूसरा है आपके दयाराम साहनी। सिंधु घाटी सभ्यता में दो चीज था आपका, पहला था हड़प्पा और दूसरा था मोहनजोदड़ो, जिसका की खोज रखाल दास बनर्जी और दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कि इसमें से कौन सा सुमेलन है जो आपका गलत है। जैसे हड़प्पा का अगर देखें तो हड़प्पा का खोज किसने किया था? दयाराम साहनी ने किया था। लोथल की बात करें तो लोथल का खोज भी एस आर राव ने किया है। एस आर राव जिसका फुल फॉर्म होता है शिकारीपुरा रंगानाथ राव। अगर हम लोग बात करते हैं सुरकोडा की, तो सुरकोडा की खोज भी जेपी राव ने किया है। जेपी यानी कि जनपति जोशी ने किया है। वहीं अगर धोलावीरा की बात करें तो धोलावीरा की खोज बीके थापड़, बीके थापड़ ने नहीं किया है। धोलावीरा का खोज जो है वो किसने किया है? तो धोलावीरा जो है उसका खोजकर्ता का नाम है रविंद्र सिंह बिष्ट। तो ये आपको याद रखना है, ये आपका ऑप्शन जो है ये आपका गलत हो जाएगा, इसमें ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हड़प्पा का उत्खनन करने वाले प्रथम पुरातात्विक जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था वो कौन था। इसके बारे में हम लोग पहले भी वीडियो में जिक्र कर चुके हैं, इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में भी वीडियो को स्टडी किए हैं। इसके पहले के पार्ट में वो दिया हुआ है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप उसको अच्छे से स्टडी कर सकते हैं कि उसमें और क्या क्या चीज़ है जो आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है। जैसे अगर यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है A Cunningham, Sir John Marshall, Mortimer Wheeler या फिर जॉर्ज एफ वेट्स। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए कनिंघम, जिसने हड़प्पा का खनन सबसे पहले किया था, लेकिन उसे इसका इसमें कुछ समझ नहीं आया, जिसके कारण उन्होंने इसे बीच में ही छोड़ दिया था। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित है। संबंधित है यहाँ पे पूछा गया है ना। तो देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats या फिर बी ए स्मिथ। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, B A Smith. B A Smith जो थे, अच्छा यहाँ पे एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है ना, निम्न में से कौन सा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है, यहाँ पे छूट गया है ना, यहाँ पे होगा नहीं है, ठीक है। तो नहीं है में उसका आंसर क्या हो जाएगा, B A Smith. B A Smith जो है वो एक विदेशी इतिहासकार थे, यानी कि ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि आपका हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है। कौन संबंधित नहीं है, तो वह है आपके बी ए स्मिथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का प्रयोग किया था, किस धातु का प्रयोग किया था आपको बताना है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है सोना का, चांदी का, तांबा का या फिर लोहा का। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, तांबा का। सबसे पहले जो था वो तांबा का खोज किया गया था। अगर हम लोग देखते हैं प्री history में या फिर वैदिक एरा में या फिर सिंधु घाटी सभ्यता हो, इन सभी में हम लोग सबसे पहले देखते हैं तांबा का। तांबा यानी कि कांस्य का प्रयोग किया जाता था। सबसे पहले खोज हुई थी तांबा की। तो तांबा के बाद यानी कि वैदिक ईरा के बाद पाषाण काल का अंत होने वाला था, तब लोहे की खोज होना स्टार्ट हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि हाथी का दांत का पैमाना हड़प्पा सभ्यता के किस जगह से मिलता है। ये बहुत ही सा क्वेश्चन है, इसका हम लोग पहले भी वीडियो में जिक्र कर चुके हैं, तो इसे आप आई थिंक आप इसका आंसर बहुत अच्छे से दे पाइएगा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कालीबंगा, लोथल, धौलावीरा या फिर मनावली से। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, लोथल। लोथल वो स्थान था जहाँ से हाथी के दांत के पैमाने मिले थे। और क्या क्या मिले थे, यहाँ से बंदरगाह भी मिला था, फारस के मुहरे यानी कि विदेशी मुद्रा में मिला था। और क्या मिला था, तो यहाँ पे सती प्रथा का प्रमाण भी आपका यहीं से मिलता है, युगल समाधान भी यहीं से मिलता है, मतलब उसी को बोलते हैं, सती प्रथा को ही युगल समाधान बोलते हैं। और एक सिंह वाला जानवर भी आपका कहाँ से मिला है, लोथल से मिला है। लोथल कहाँ है, तो ये आपका गुजरात में है। यहाँ का प्रमुख नदी कौन सा है, भोगवा नदी है। तो ये सब सारा टॉपिक जो है हम लोग पहले से स्टडी कर चुके हैं। जैसे जैसे हम लोग वीडियो को पढ़ेंगे, क्वेश्चन को समझेंगे, हमेशा इसको रिपीट करेंगे ताकि ये दिमाग में बैठ जाए, कभी निकले नहीं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन सा स्थल घाघर और उसके सहायक नदियों में स्थित है। नहीं है नहीं पूछा है, है पूछा है, इसे आप ध्यान से समझिएगा। देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है आलमगीरपुर, लोथल, मोहनजोदड़ो या फिर बनावली। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बनावली। बनावली वह स्थान है जहाँ पे आपका घाघर भी है और इसके सहायक नदियां भी हैं और साथ ही साथ घाघर को हम लोग सरस्वती नदी भी कहते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं आलमगीरपुर की, तो आलमगीरपुर में आपका है हिंडल नदी। कौन सा नदी है? हिंडल नदी। वहीं लोथल में कौन सा है? भगवा नदी है। मोहनजोदड़ो में कौन सा नदी है? तो वो है आपका सिंधु नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए एवं नीचे दी गई कूट से सही उत्तर चुनिए। यानी कि हमारे पास कुछ चीज़ दिए हुए हैं, उन पर आपको विचार करना है और देखना है कि इसमें से कौन सा आंसर जो है वो सही है। पहला आपके पास है कि मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, रोपड़ एवं कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल हैं। तो जी हाँ, बिल्कुल हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं तो हड़प्पा के लोगों ने सड़क तथा नलियों के जलों के साथ नियोजित शहर का विकास किया। तो जी हाँ, बिल्कुल किया। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है कि हड़प्पा के लोगों को धातुओं के प्रयोग का पता नहीं था। तो जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, पता था, ये आपका गलत है, पता था। उसमें तांबे की खोज हो चुकी थी, तांबे का युग लोगों को पता था, कांस्य का भी प्रमाण वहां से मिलता है, इसलिए उस समय जो था वो थोड़ा थोड़ा लोहे धातु की खोज हो चुकी थी। उसमें लोहा का खोज नहीं हुआ था, लेकिन धातु का खोज जो है वो मैक्सिमम हो चला था, इसलिए आपका इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए एंड बी आपका ये सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैल्यकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं। देखिए इसका भी आंसर आप सोच समझ के दीजिएगा, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके पास ऑप्शन में दिए हैं कालीबंगा से, धौलावीरा से, कोट दीजी से या फिर आमरी से। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि आपका मिला है धौलावीरा से। धौलावीरा का जिक्र भी इससे पहले की वीडियो में बहुत बार हुआ है, उसे आप अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। अगर कुछ पॉइंट मिस हुआ होगा तो उसे भी आप एक बार जाकर के रीचेक कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है कि निम्न में से कौन से स्थल से तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। क्या प्राप्त हुए हैं? तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसे आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारा। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मोहनजोदड़ो से, संघोल से, धौलावीरा से या फिर कालीबंगा से। तो देखिए ये भी आपका कहाँ से मिला है? धौलावीरा से ही मिला है। तो ये दोनों जो धौलावीरा का जो आपके पास ऑप्शन और क्वेश्चन आपके पास है, इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि निम्न में से कौन सा प्राचीनतम नगर अपने उन्नत जल संचयन एवं प्रबंधन प्रणाली के लिए सुप्रसिद्ध है, जहां बांधों की श्रृंखला का निर्माण किया जाता था और समृद्ध जलाशयों में नहर के माध्यम से जल को प्रवाहित किया जाता था। देखिए इसके लिए आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, बहुत लंबा क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप इसके ध्यान से समझिएगा तो ये बहुत छोटा और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है धौलावीरा से, कालीबंगा से, राखीगढ़ी से या फिर रोपड़ से। तो देखिए आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका धौलावीरा से। चलिए इसके बाद हम लोग कुछ बेसिक सा फैक्ट देखते हैं। जैसे अगर हम लोग देखते हैं धौलावीरा का, तो धौलावीरा जो था वो आपका सुनियोजित शहर था। कैसा नियोजित था? तो प्रॉपर डेवलप्ड शहर था। बेसिकली अगर क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो क्षेत्रफल के हिसाब से ना ये दूसरा स्थान पे आता था। क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा स्थान पे आता था? दूसरा स्थान पे आता था। और ये सुनियोजित शहर था। कैसा शहर था? सुनियोजित शहर था। इसलिए यहाँ पे सभी चीजों का प्रबंधक जो था वो बेसिक प्रॉपर तरीके से हुआ करता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य कहाँ से देखने को मिलता है। देखिए कितना एक ही क्वेश्चन नहीं, एक ही आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, एक ही ऑप्शन बार बार रिपीट हो रहा है। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा। देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है आलमगीरपुर से, कालीबंगा से, धौलावीरा से या फिर लोथल से। तो जी हाँ, इसका भी करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? धौलावीरा से। देखिए धौलावीरा से टोटल यहाँ पे कितना क्वेश्चन है, एक दो तीन चार, चारों क्वेश्चन जो है इसका सारा का ऑप्शन में आंसर क्या आ रहा है? धौलावीरा आ रहा है। इसलिए ये क्वेश्चन आपका ना सारा का सारा क्वेश्चन जो है ना बहुत ही वीवीआई है। इन सारे क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिएगा धौलावीरा वाला को, और अच्छे से इसका प्रैक्टिस कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हड़प्पा स्थल सनैली के अभी हाल में उत्खननों से क्या प्राप्त हुआ है। चलिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मानव समाधान प्राप्त हुआ है, पशुओं का समाधान यानी कि सौ मिला है, या फिर आवासीय भवन मिला है, या फिर अच्छा दीवार मिला है। देखिए इसके बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपका बेसिकली कहाँ पे है, तो अगर हम इस लोग इस स्थल की बात करते हैं तो ये स्थल आपका यूपी के बागपत जिले में स्थित है। इसमें बेसिकली बोला जाता है कि 125 मानव के समाधान मिले थे। कितने समाधान मिले थे? तो 125 मानव के समाधान मिले थे। इसके साथ साथ इंसान के साथ साथ उनके दैनिक चीज़ों का भी उत्खनन मिलता है। जैसे उनके पास जो भी चीज़ें हुआ करते थे वो भी चीज़ें उनके पास में, जैसे हड्डियाँ मिली हैं, उनके पास जो भी जेवरात हुआ करते थे, जो वे पहने रहते थे, वो भी सारे चीज़ें जो है उनके साथ मिले हैं। कहने का मतलब ये है कि जब उन्हें मारा गया था फिर दफनाया गया था तो उनके साथ उनके चीज़ों को भी वहाँ पर रखा गया था। इसलिए वहाँ पर मानव के साथ साथ उनके बाकी के दैनिक जीवन में यूज होने वाले चीज़ों की भी प्राप्ति हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है। देखिए इसका भी आंसर आप सोच समझ के दीजिएगा, ये आपके लिए नया क्वेश्चन हो सकता है। इसमें भी गुजरात में है, हरियाणा में है, राजस्थान में है या फिर उत्तर प्रदेश में है। तो देखिए ये भी आपका उत्तर प्रदेश में है। इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो उत्तर प्रदेश के ये मुजफ्फरनगर में स्थित है। कौन सा? तो हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी जो है वो कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में स्थित है। यहाँ से प्राचीन आभूषण मिले हैं, सिक्के मिले हैं और कहा जाता है कि यहाँ से बर्तन की भी, कुछ बर्तन की भी प्राप्ति जो हुई है यहीं से हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि वस्त्रों के लिए कपास की खेती का प्रारंभ सबसे पहले कहाँ हुआ था। बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मिस्र से, मेसोपोटामिया से, मध्य अमेरिका से या फिर भारत से। तो जी हाँ, इसका कहाँ से मिला था? तो ये भारत से मिला था, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न स्थानों पर किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से समृद्ध विख्यात वृषभ, वृषभ का मतलब बैल होता है, बैल मुद्रा प्राप्त हुई है। देखिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है हड़प्पा से, चंदूदोहड़ो से, लोथल से या फिर मोहनजोदड़ो से। तो जी हाँ, इसका हम लोग बहुत बार पढ़े हैं, ये कहाँ से मिला है? तो ये आपका मिला है मोहनजोदड़ो से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए हैं? हुए हैं नहीं पूछा गया है, नहीं हुए हैं पूछा गया है ना। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है शेर का, घोड़ा का, हाथी का, गाय का। तो देखिए अगर हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता की बात करते हैं तो वहाँ से घोड़ा का भी कुछ कुछ प्रमाण मिलता है, हाथी का भी मिलता है, लेकिन अगर वहीं अगर हम लोग गाय का देखें तो गाय का बहुत कम जिक्र हुआ है। लेकिन एक कहा गया है कि एक रिसर्च में ना ऐसा हुआ कि जब हरियाणा के यूपी में जहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता के स्थान है वहाँ से ना छियालीस सौ साल पुराना जो है ये स्थल मिला है, जहाँ से चीनी के मिट्टी के बर्तन में जानवरों का मांस मिला है। जब रिसर्च किया गया तो पाया गया कि ये जानवरों का मांस जो है वो बेसिकली गाय, भैंस, इन सभी जानवरों का है, लेकिन शेर का कहीं पे भी प्रमाण नहीं मिलता है, किसी भी तरह से कोई प्रमाण नहीं मिलता है। सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त जो नहीं हुआ है अवशेष वो है आपका शेर का जो अवशेष है वो प्राप्त नहीं हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सिंह युक्त देवता की कृति कहाँ से प्राप्त हुई है? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है बनावली से, कालीबंगा से, लोथल से या फिर सुरकोडा से। तो जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट जवाब, इसका आंसर क्या हो जाएगा? कालीबंगा से। साथ ही साथ मोहनजोदड़ो से भी इसका उल्लेख जो है वो मिलता है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में मोहनजोदड़ो नहीं दिया हुआ है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कालीबंगा हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग indus valley civilization यानी सिंधु घाटी सभ्यता का लास्ट पार्ट जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। आज आपका सिंधु घाटी सभ्यता का टोटल क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होता है। टोटल हम लोग 60 क्वेश्चन को स्टडी किए हैं। ये सारा क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोग पेपर वन में history के ancient india को कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट क्लास हम लोग पढ़ेंगे मेडिएवल इंडिया, तो इसके लिए आप लोग तैयार रहिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको ये सारा वीडियो जो है वो कैसा लग रहा है, आपके लिए क्वेश्चन जो है वो यूजफुल है या नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर, एक इंपॉर्टेंट क्लास के साथ। Thanks for watching, like share and subscribe Bright IQ.